आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ डिजाइनर कुर्ती के पैटर्न बताऊंगी जिससे कि अगली बार जब भी आप अपने कुर्ती को डिजाइन करना चाहें या अपने टेलर को कपड़ा देना चाहें तो आप इन सारे आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है फ्रेंट्स आज की इस वीडियो में मैं कुछ साडी से जो कुर्ती बना सकते हैं सिल्थ साडी से उसके बार में बात करूंगी ये एक रिक्वेस्टेट वीडियो है मुझे एक सब्स्राइबर ने कहा कि उनके पास एक कांजी वर इन कुर्ती है ये सिंपल कॉटन की कुर्ती है लेकिन अगर आप इससे कांजी वरम साडी से अगर इस तरह की कुर्ती बनाना चाहते हैं तो इसमें जो साइड में जो रेड कलर का पैटन बना हुआ है पैनल दिया गया है वो आप अपनी कांजी वरम साडी के पल्लू से दे सकते कुछ बटन्स भी आप एट करें इसी पैनल के बीच में तो और क्लासी लगेगा अगर आप हैवी कोई इंप्रॉइडर्ड साडी चाहते हैं या एकदम पार्टी वियर लुक चाहते हैं अपनी साडी से कुर्टी बनाने के लिए तो आप इस तरह का एक ग्रीन कलर का अनारकली सिली गई है नीचे का जो है वो प्लेट से अलग दिया गया है और जो टॉप पार्ट है वो डिफरेंट फाब्रिक से अलग से बनाया गया है तो इसी पैटन में एक और ये भी है सेम ग्रीन कलर की कांची वरम साडी से आप इस तरह की भी एक फ्लोर लेंग्ड अनारकली कु अगर आप सिंपल लोग चाहते हैं तो आप अपनी साडी का जो पाल्ट दे सकते हैं ये भी सेम उसी तरह का पैटन है लेकिन इसमें जो स्लीव से उसमें पफ दिया गया है उसकी वज़े से एक अलगी फैरी टेल जैसा लुकार आए है सेम इसी तरह में एक और प्लोर लाइ इसके लिए अगर आप सिंपल लोग चाहते हैं तो आप अपनी साडी का जो पलू है और जो बॉर्डर है उसे आप खाटके जो उसमें प्लेन जो ग्रीन कलर का कपड़ा है उसे आप इस तरह से यूज़ कर सकते हैं और उसके साथ कॉंट्रास्ट कलर का सिंपल शिफॉन का दूपट्टा अगर आप यूज़ करें तो यह कैजूल लोग भी एक स्ट्रेट कट गुर्टे का बन सकता है इसी तरह आप प्लेन अगर गुर्टी और बनाना चाहते हैं तो उसमें आप एक यह पैटन भी ट्राय कर सकते हैं सिंपल प्लेन अनारकली गुर्टी है इसमें ब कुर्टी के सार कॉंट्रास्ट कलर का फ्लोरल कलर का दूपट्टा यूज़ करें फ्लोरल पिंट का यह भी बहुत अच्छा लुग देता है आप चाहें तो नीचे की तरह बॉडर ना काटे साड़ी की और इस तरह की बॉडर भी दे सकते हैं उसे अगर एक और पी पैटन ह अगर आपके पास सिंपल कांची वरम साड़ी है उसमें थोड़ा बहुत गोल्डन वर्क बिंटकी इस तरह की दी गई है और ज्यादा उसमें पल्लू हेवी नहीं है तो आप पल्लू को हटा के सिंपल इस तरह की एक अनारकली कुर्टी बनाएं उसी सेम फाब्रिक से आप प्लाजो तयार करें अपना और उसके साथ कॉंट्रास्ट कलर की इस तरह की चुन्नी लें चुन्नी में भी आप इसी सेम साड़ी की स्ट्रिप लगा के बॉर्डर में इस तरह से लगाएं और उसमें आप कुछ इस तरह के गोल्डन पैचेस अटैच कर सकते हैं जैसे इसमे कि आप क्रीन कुर्ती बना लें सिंपल उसके साथ सेम उसी कलर का उसी फाब्रिक से प्लाजो बनाएं और उसके साथ इस तरह का आप बानी प्रिंट बंदेज प्रिंट का जो दुपट्टा होता है वो भी आप तयार कर सकते हैं ये भी एक बहुत इंडो वेस्टन ट्रेडि के जो साडी के बॉर्डर है उसी से लगाए गया है ये जो बेल्स बनाए गया है बहुत सुंदर दिख रहे हैं और कॉंट्रास्ट कलर का फाब्रिक बटन यूज किया गया है अगर आप फाब्रिक बटन घर पर नहीं बना सकते तो आप सिंपल जो प्लास्टिक के बड़े- भी इसी तरह के कपड़े इसके बनाके लगा सकते हैं और एक ये पैटन है कि इसमें आप सिंपल कुर्टी बनाए और फ्लोर लेंग कुर्टी और उसके उपर इस तरह का जो पल्लू से जो जैकेट बनाया गया है कॉंट्रास्ट कलर का है वो भी आप एक पैटन बना सकते है और बीच में इस तरह के फाब्रिक बटन्स लगा सकते हैं और अगर आप कुछ डिफरेंट लुक चाहते हैं यूनीक टाइप का तो आप जो एक साइट का जैकेट बनाए गया है यह आप देख सकते हैं एक पैच वक यूज किया गया है और पफ स्लीव्स दी गई हैं और नेक की तरफ जो है वो बटन लगाए गया है से क्लोज करने के लिए इसी पैटन है आप घर पे भी बना सकते हैं अगर आपकी साड़ी में दिफरेंट दो कलर हैं हलका और डार्ग इस तरह का तो यह क्या करने सकते हैं और इसमें सेक्वेण फ़ाब्रिक अटपर किया है तो हाफ सर्कल में तो आप एक यह भी पैटन ट्राइ कर सकते हैं अगर आपके पास सीक्विन फाब्रेक अवेलेबल है तो आप टॉप पार्ट में इस तरह को भी कुछ डिजाइन दे सकते हैं और अपनी स्लीफ में इसी तरह के कुछ मोधी वर्क या कुछ बीट्स लगाके उसे डेकोरेट कर सकते हैं तो उमीद करती हूँ कि आपकी कुछ हेल्प होई होगी इस वीडियो से अगर यह वीडियो आपको अच्छे लगी तो इसे लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें हम फिर मिलेंगे अपने अगली क्रेशन में तब तक के लिए शुक्रिया तो फ्रेंड्स यह थे कुछ डिजाइनिंग आइडियास अपने फैप्रिक को और अच्छा बनाने के लिए अगर आप इसी तरह के और डिजाइन्स या कुछ डिफरेंट डिजाइन्स देखना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर करें और अगर आपने अभी त